नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, मध्य प्रदेश में आज मोहन सरकार का शपथ ग्रहण समारोह होना है। mohan yadav आज मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। बस कुछ ही देर के बाद ये कार्यक्रम होगा, पूरी तैयारियां कर ली गई है। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, आप देखिए कि Pm modi समेत तमाम बड़े नेता भोपाल पहुंच चुके हैं। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, jp nadda, amit shah, cm yogi, शिंदे समेत तमाम बीजेपी शासित राज्यों के पांच मुख्यमंत्री ऐसे हैं जो इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। तमाम तैयारियां जो है वो पूरी कर ली गई है। आज कुल मिला के आज का दिन मध्य प्रदेश के लिए बहुत खास है। इससे जुड़ी तमाम बड़ी अपडेट के साथ मेरे साथ जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. पूरी तैयारियां कर ली गई हैं, Pm modi भी पहुंच चुके हैं। कितना इंपॉर्टेंट है आज का दिन?
देखिए, ये प्रधानमंत्री मोदी की जीत, उन्होंने जो रिस्क लिया, जिस तरीके से मध्य प्रदेश के अंदर स्ट्रेटजी बनाई, ये मत भूलिए वहां पे ऑलरेडी 18 साल का एक एंटी इनकम्बेंसी था। तमाम सर्वे ये कह रहे थे कि कांग्रेस पार्टी भारी भरकम जीत दर्ज हासिल कराएगी। कांग्रेस पार्टी भी बिल्कुल फुल्ली इसको कॉन्फिडेंट नहीं, ओवर कॉन्फिडेंट थी कि वहां कुछ नहीं हो सकता। और भारतीय जनता पार्टी के भी बड़े-बड़े लीडरों से हम लोग बातचीत कर रहे थे तो वो ये कह रहे थे कि मध्य प्रदेश जीतना बड़ा मुश्किल है। लेकिन ये जो अभी-अभी हेलीकॉप्टर से ये जो सीधी तस्वीरें आ रही है, प्रधानमंत्री मोदी पहुंचे हैं, इन्होंने एक ऐसा चक्र चलाया कि जिससे पासा पलट गया। प्रचंड बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी वहां पे सरकार बनाई। तो ये जीत है, ये प्रधानमंत्री मोदी की रणनीति की जीत है। और सबसे बड़ी चीज, जिस हिसाब से इन्होंने यादव जी को चूज किया है, <laughs> ये एक और जिसको कह सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से लीडरशिप, संगठन, पार्टी की जो पकड़ और इसकी जो पहुंच है वो आगे लेकर के जाएगी। देखिए टेलीविजन चैनलों के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर
लेकिन ये शपथ ग्रहण कार्यक्रम जो है वो और ज्यादा तब खास हो जाता है जब ऐसे कार्यक्रम में खुद Pm modi आते हैं, वक्त देते हैं, बकायदा रहते हैं। तो ऐसे कार्यक्रमों में Pm modi का आना भी एक क्या संदेश देता है पार्टी के लिए?
पार्टी के लिए सबसे बड़ा संदेश देखिए, वहां पे एक दर्जन बड़े-बड़े लीडर थे, एक दर्जन जो मुख्यमंत्री बनने की लालसा रखे हुए थे। और अच्छी बात है, कोई इसमें कोई बुराई नहीं है। जो लोग राजनीति के क्षेत्र में है, सब आदमी चाहता है मुख्यमंत्री बने। शिवराज सिंह चौहान हो गए, प्रहलाद पटेल हो गए, तोमर साहब हो गए, सिंधिया हो गए, लंबी लिस्ट है वहां पे, विजय वर्गीज हो गए, ये सब मुख्यमंत्री के दावेदार थे। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने एक ऐसे शख्स को चुना जिसके बारे में किसी को कोई आइडिया नहीं था। तो जब प्रधानमंत्री मोदी इस तरह से, आप देखिए जो तीनों लोग जो चुने गए हैं, उनके घर की तस्वीरें, उनके परिवार की तस्वीरें आ रही है, देख के गर्व होता है कि हिंदुस्तान ये नया भारत है, ये न्यू इंडिया है। यहां जिस तरीके से देखिए इंडियन टीम जीत दर्ज कब करने लग गई, कब हम चैंपियन बने, जब छोटे-छोटे शहरों से, गरीब गरीब घरों से खिलाड़ी जो है वो सीधे सीधे नेशनल स्तर पे आकर के इंडियन टीम को जो है उसका शोभा बढ़ाने लग गए।
और सबसे बड़ी बात तो ये हो जाती है कि उन्हें इस बात की भनक ही नहीं होती है।
राइट। और इसलिए जब आपको नीचे से आप लोगों को ऊपर लेकर के आते हैं तो वो टीम इंडिया की तरह जो है एक मजबूत टीम बनती है। प्रधानमंत्री मोदी यही काम कर रहे हैं। उनके घरों को देखिए, लगता है कि भाई कैसे इन लोगों के ऊपर प्रधानमंत्री की नजर भी गई। तो एक कि आपने ये रिस्क भी लिया, एक जनरेशन चेंज करवा रहे हैं, नए लोगों को दे रहे हैं, तो प्रधानमंत्री मोदी यहां आकर के अपने फैसले के ऊपर स्टैंप लगा रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि ये मेरा चुना हुआ मुख्यमंत्री है, कोई आदमी लक्ष्मण रेखा क्रॉस मत करना।
जी, और यही वजह है कि अभी तक किसी ने सवाल भी खड़े नहीं किया। लेकिन आज से मध्य प्रदेश की तस्वीर अलग होगी। mohan yadav के कंधे में सारी जिम्मेदारी होगी। कितना चुनौती होगा mohan yadav के लिए, क्योंकि एक्सपीरियंस इनको बहुत ज्यादा नहीं है, पहली बार मुख्यमंत्री बने हैं, उनके लिए कितना चैलेंजेस होंगे?
देखिए वो मिलने जा रहे हैं प्रधानमंत्री को, वो रिसीव करने जा रहे हैं, किस हिसाब से जा रहे हैं आप देखिए, कितना नेचुरल और कितना ये लगता है कि जैसे कि अभी किसी बालक को आपने जो है इस सारी जिम्मेदारी दे दी। ये तीनों जो शपथ लेने वाले हैं, आज बताया जा रहा है कि, कि कैबिनेट की तरफ से किसी को की शपथ नहीं दी जाएगी। प्रधानमंत्री मोदी आ गए और स्टेज पे उधर योगी आदित्यनाथ भी आ गए हैं। ग्यारह ग्यारह मुख्यमंत्री यहां पे आज मौजूद रहेंगे। jp nadda हैं, amit shah हैं, गडकरी हैं, तमाम बड़े-बड़े लीडर भारतीय जनता पार्टी के वो वहां पे मौजूद हैं। इसका मतलब है कि आप देखिए कि ये सेलिब्रेशन आज की तारीख में यहां पे टेक्निकली तीन महीने पहले जो चुनाव, जो मध्य प्रदेश की जो स्थिति थी, हम लोग भी इस बात को कह रहे थे कि शपथ ग्रहण में आज तो कमलनाथ का शपथ होना था, लेकिन आज मामला जो है पलट गया। लेकिन एक बात मैं कहूंगा, कमलनाथ साहब ने कल जो एक जेस्चर दिया है, ये कांग्रेस पार्टी और खास करके राहुल गांधी और उनके चट्टे बट्टे जितने हैं उनको कमलनाथ से सीख लेनी चाहिए। मुख्यमंत्री घोषित होते हैं mohan yadav जी, स्वयं आप ये समझिए, वो बिरासी साल के मध्य प्रदेश के सबसे सीनियर मोस्ट लीडर्स में से हैं। वो कांग्रेस पार्टी के हैं, वो अलग बात है, लेकिन वो मध्य प्रदेश के सबसे वरिष्ठ लीडर हैं। मुख्यमंत्री की घोषणा होती है, mohan yadav जी बनते हैं मुख्यमंत्री, वो स्वयं चल के उनके घर जाते हैं, उनसे वहां पे मुलाकात करते हैं। मन गदगद हो गया ऐसी तस्वीरों को देख।
जीत के बाद भी गए थे शिवराज सिंह चौहान को शुभकामनाएं देने,
अब आप देखिए, ये जो है, ये परंपरा, ये एक पॉजिटिव, एक सकारात्मक और एक अच्छी परंपरा मध्य प्रदेश की राजनीति में देखने को मिल रही है। कभी आपने सुना, कभी आपने देखा कि जीत दर्ज करने के बाद राहुल गांधी प्रधानमंत्री मोदी के घर गए हो मिलने, या सोनिया गांधी गई हो, या कांग्रेस का कोई वरिष्ठ लीडर उनके घर गया हो उनको धन्यवाद, उनको मुबारकबाद देने के लिए कि भाई आप चुनाव जीते। ये डेमोक्रेटिक जो परंपरा है, ये राहुल गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी उसे भूल रही है। उनके आप देखिए, प्रधानमंत्री मोदी जब बने प्रधानमंत्री, पहला विजिट उन्होंने क्या किया, किसके घर गए? वो घर गए मनमोहन सिंह के। 2014 में शपथ लेने के बाद अगले ही दिन वो मनमोहन सिंह से मिलने के लिए गए थे, उनका धन्यवाद करने के बाद आपने अच्छा काम किया। भाई आप एक ही क्षेत्र में हो तो आप में कंपटीशन होगा, इलेक्शन के दौरान बहुत सारी बातें होंगी, लेकिन चीजों को बिल्कुल ही पर्सनल लेके जाना और इस तरह से, तो मुझे लगता है कि ये बात मैं इसलिए मैंने कहा कि जब मैंने तस्वीर देखी तो मुझे लगा कि भाई अभी भी कांग्रेस में कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी सेंसिटिविटी सेंस,
लेकिन कुछ लोग आज ऐसे भी होंगे जो ये शपथ ग्रहण कार्यक्रम देखेंगे उन्हें अच्छा नहीं लगेगा।
देखिए बहुत लोगों को अच्छा नहीं लग रहा होगा, टीवी फूट रहा हो, जैसे पाकिस्तान हारता है मैच तो बहुत सारे टीवी जो है वो फोड़े जाते हैं, तो बहुत सारे लोग जो है वो फोड़ रहे होंगे आज। लेकिन क्या नजारा है, आप देखिए, एक हारी हुई बाजी को भारतीय जनता पार्टी ने एक बहुत ही ऐतिहासिक जीत में तब्दील किया और प्रधानमंत्री मोदी का यहां होना, भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय लीडर्स का होना और उनका यह फैसला कि बिल्कुल ग्राउंड के कार्यकर्ताओं को आपने मुख्यमंत्री का बना को आपने मुख्यमंत्री पद दिया, ये सिर्फ और सिर्फ
तो ये उनके लिए चुनौती कितनी बड़ी होगी अब?
देखिए उनके लिए बहुत बड़ी चुनौती है। एक चीज तो आप ये समझिए कि आपके, आप एक जूनियर लीडर हैं और आपके सामने बहुत सारे सीनियर लीडर्स हैं। आपको तो पहली दिक्कत ये होगी कि आप किस तरीके से आप अपने कैबिनेट को चुनेंगे। मालूम चलेगा कि कैबिनेट के अंदर आपसे बहुत सारे सीनियर लोग आ रहे हैं, तो क्या अभी तो कैबिनेट,
देखिए शिवराज सिंह चौहान भी पहुंच गए हैं, लोगों का अभिवादन कर रहे हैं, तमाम बड़े लीडर्स तो पहुंच गए हैं, लेकिन शिवराज सिंह का जाना और इस तरह से उन्हें सभी को शुभकामनाएं देना, ये भी एक संदेश देता है।
देखिए सब लोग वहां पे पहुंच रहे हैं। तोमर साहब वरिष्ठ लीडर हैं, शिवराज सिंह चौहान से भी, शिवराज सिंह चौहान को ये याद रखना चाहिए कि जब उनको भी बनाया गया था मुख्यमंत्री, तो जैसे mohan yadav जी को चूज किया गया वैसे ही शिवराज सिंह चौहान को चूज किया गया था बहुत प्रचंड बहुमत के साथ। और उस समय जो लोग, उस समय 18 साल 22 साल पहले की बात है, लेकिन जब उमा भारती ने दिग्विजय सिंह को चुनाव में हराया था, अगर वीडियोस अगर आप यूट्यूब पे देखेंगे क्या फैन फॉलोइंग थी, और उमा भारती का स्टाइल था, वो दोनों हाथों से ये इस तरीके से भाषण दिया करती थी और पब्लिक उमड़ पड़ती थी। लेकिन उनको भी हटाया गया। उनको हटाया जाने के बाद शिवराज सिंह चौहान को
सुबह सुबह उन्होंने वैसे कहा कि अब विदा लेने का वक्त आ गया है।
भाई विदा लेने का वक्त आ गया है। लेकिन आप ये देखिए, अभी बहुत ही इमोशनल व्यक्ति हैं, रो भी रहे हैं, बहुत मेहनत भी उन्होंने बहुत किया। कई लोग को लगता है और सही भी लगता है कि भाई वो जो इनके साथ जो हुआ है वो थोड़ी सी ज्यादती हो गई, नाइंसाफी हो गई है, लेकिन ये राजनीति है, ये कोई रिश्तेदारी यहाँ पे नहीं चलती। यहाँ पे आपको भविष्य भी देखना होता है, पार्टी को भी देखना होता है, आगे क्या क्या प्लान है उसको भी देखना होता है। तो ये देखिए, मुझे लग रहा है कि एक जनरेशन चेंज का समय आया है। ये जनरेशन चेंज हर जगह होना चाहिए। कब तक आप पुराने चेहरों के साथ जो आप चलते रहेंगे? कांग्रेस पार्टी के साथ क्या हुआ? आपके पास बिरासी साल के कमलनाथ हैं, आपके पास उसी तरह के बुजुर्ग लीडर जो हैं आपके पास राजस्थान में थे, आप वहां भी हार गए। आपके पास अध्यक्ष बनाने के लिए आपको पचासी साल के जो है वो आपको खड़गे साहब नजर आते हैं। पार्टी चलती है एनर्जी से, नई आइडिया से, नए लोगों से, और जिस पार्टी में इसकी कमी होती है वो धीरे धीरे नीचे वो चला जाता है। आप, आपको हमेशा नया कुछ करना पड़ेगा। और मुझे लगता है कि आज का जो ये जो ये जो महफिल सजी है, जो स्टेज सजा है, ये वेल डिजर्विंग है। जहां भारतीय जनता पार्टी हार रही थी, प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी स्ट्रेटजी से, amit shah ने अपनी मेहनत से और jp nadda ने ऑर्गेनाइजेशन को जिस तरह से ये किया, फुल क्रेडिट टू देम। और शिवराज सिंह चौहान ने जो इमोशनल कार्ड खेला, उस वजह से ये जीत हुई है। और बहुत बहुत मुबारकबाद हो। और साथ ही साथ एक बड़ी चुनौती जो यादव जी को आगे आने वाली है उसको वो निभाएंगे। सबसे बड़ी चीज कि उन सारे बाधाओं को वो इसलिए भी पार पाएंगे क्योंकि इनके पीछे प्रधानमंत्री मोदी का एक वरद हस्त है वो सारी चीज़ों को यही पीएमओ से ही कंट्रोल कर पाएंगे, ऐसी उम्मीद करनी चाहिए।
जी, धन्यवाद जानकारी के लिए। तो आज का दिन मध्य प्रदेश के लिए बहुत खास है। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, भोपाल की सीधी तस्वीरें हैं। मंच सज चुका है, बस Pm modi का इंतजार है। Pm modi भी बस पहुंच ही गए हैं। कुछ ही देर के बाद शपथ ग्रहण समारोह होगा। तमाम बड़े लीडर्स, तमाम बड़े नेता मंच में मौजूद है। तो आज का दिन कुल मिला के मध्य प्रदेश के लिए बेहद खास। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.